डेंगू का प्रकोप लगातार देहरादून में बढ़ रहा है। डेंगू के प्रकोप से आखिर कैसे बचा जाए, जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुख्य चिकित्सा अधिकारी एस के गुप्ता जी। सर, लगातार डेंगू का प्रकोप बढ़ रहा है और लगातार देखा जाए तो मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। सर, क्या कुछ कारण है और इसके बचाव के क्या होंगे सर?
डेंगू का जो लगातार हमारे क्षेत्र में, देहरादून क्षेत्र में प्रकोप बढ़ रहा है, जो कि मेन जो एरिया है वो रायपुर का जो ज़्यादा अफेक्टेड है, बाकी एरिया में अभी पेशेंट अंडर कंट्रोल में है। और जो रायपुर एरिया के क्षेत्र में भी हैं, जो मरीज़ जो हैं वो अभी साधारण डेंगू के बुखार के हैं, कोई ज़्यादा सीरियस पेशेंट नहीं है। बाकी सबका ओपीडी इलाज चल के अधिकतर पेशेंट लोग अपने घर जा चुके हैं। एक मरीज है केवल भर्ती है, जो एच I S T में भर्ती है, वो भी ठीक है, स्थिति उसकी सही है।
सर, अगर बात करें तो अभी तक कितने मरीजों की पुष्टि देहरादून में हो चुकी है?
देहरादून में अब तक टोटल सतासी मरीजों की पुष्टि हो चुकी है, जिसमें कि छः पेशेंट बाहर के हैं, बाकी देहरादून के हैं।
सर, क्या और कुछ विशेष अगर देखा जाए अस्पतालों को कि विशेष कुछ बेड भी है या कुछ अलग वार्ड बनाए गए हों सर, क्या व्यवस्थाएँ और की गई हैं?
सभी अस्पतालों में हमारे यहाँ जैसे कॉर्नेशन है, दोनों हॉस्पिटल है, इसके अलावा गांधी शताब्दी है, ऋषिकेश है, प्रेमनगर है, मसूरी है, सब जगह आइसोलेशन वार्ड वहाँ बना के वहाँ बेड बनाए गए हैं और वहाँ के अधीक्षक को निर्देश दिए गए हैं किसी प्रकार का अगर डेंगू से ग्रसित या फीवर का मरीज आता है तो उसको आइसोलेशन वार्ड में रख के उसका उपचार करें और उसका निदान कराएँ।
ये थे हमारे साथ मौजूद मुख्य चिकित्सा अधिकारी एस के गुप्ता, जिनका साफ तौर पर कहना है कि डेंगू के प्रकोप से बचने के लिए साफ सफाई का विशेष ध्यान दें। कैमरामैन राजेश के साथ मैं Prateek Pathak, R nine T V, Dehradun.